प्रिया चोपड़ा है और तुम ये जानना चाहती हो कि मैं रेस हार क्यों गया तुम्हारे लिए तुम ये तुम ये तुम्हारे पापा के सामने ये एकी मिक्की छिकी लिकी सफीके बढ़ जाएंगे और अगर ये एकी मिक्की छिकी लिकी रेस जीत जाता तो तुम्हारा दिल तूट जाता और तुम्हारी जैसे खुबसूरत लड़की का दिल मैं कैसे तोड सकता हूँ कभी-कभी जीतने के लिए कुछ हार ना भी पड़ता है और हार का जीतने वाले को बाजिगर कहते है महबबत के दावे करते हो और फिर मरने की बाते करते हो बात में दम नहीं है कौन साला मरता है और अगर मर भी गया में साब तो हमेशा के लिए धड़कूंगा तुम्हारी धड़कन बन कर इतनी महबबत करते हो तुम मुझसे देव मुझसे क्या पूछ रहो अंचली अपनी धड़कन से पूछो अजान्थी हो तुमारी हर धड़कन क्या कहेगी क्या कहेगी तुम दिल की धड़कन में रहते हो रहते हो मेरी इन सासों से ये आखें, ये चेहरा, ये नूर, इंसान हो या परी हो तुम, कितनी फुर्सत से बनाया होगा तुम्हें बनाने वाले ने प्यारी आखें, कितनी फ्यारी आखें, आखों से चलता प्या, उद्रत ने बनाया होगा किस जिन्दी की खतम हो जाएगी मगर मेरी बात है नहीं मेरे दिल बन मेरे जानन मैंने तुम से प्यार किया बेचेनी बढ़ती जाती है तुम कैसा दर्द त्यार मैंने प्यार तुम ही से खिया और मेरे तुम की खेंगे तुम कोई तुम ले जाओगे मुझे आज मैं तुम्हे अपनी तरफ से बाहर ले जाओगे अदमी अच्छा है इरादा नेख है और मो सम फर्स क्लास है चलें मिस्टर करन एक छोटी से डांस रूप से इस बंगले की तरक्की का श्रेय किसे जाता है आपकी मेनत को या आपकी किस्मत को मेरी तरक्की का श्रेय सिर्फ प्रिया को जाता है मैंने तो सिर्फ बड़े बड़े सपने देखे थे अगर इनका साथ ने होता तो कभी पुरे ने होते ये तो इनका प्यार है वैसे मैंने कुछ नहीं किया मैं सिर्फ उसी रास्ते पे चली हूँ जो इन्होंने मुझे बताया करन हम कितनी खुश नसीब है जो कुछ भी हमने चाहा वो सब कुछ हमारे पास है मेरी सबसे बड़ी खुश नसीब है कि तुम मेरे पास हो करन क्या तुम हमेशा मुझे से इतना ही प्यार करते रहोगे क्या तुम हमेशा मुझे इसी तरह चाहोगे केरन हम लोग शादे क्यों निकल लेते है क्या I'm serious मैंने इसके बारे में कभी सोचा नहीं मैंने तो सिर्फ एक चीज के पर में सोचा है क्या मेरा करिया मेरा संगीत मैं इस देश की नमर वन सिंगर बना चाहते हूँ वो तो ज़रा मुश्किल है क्यों क्योंकि वो जगा तो कब से मेरे लिए बुक्ट है किरन हम दोनों का एक ही सपना है इससे अची बात और क्या हो सकती है हमारी एक ही मन्जल है हम दोनों मां साथ पहुंचेंगे बोलो तुम मुझ से शादी करोगी वो फूल तुमने भेज़े थे हम दोनों के बीच में जो खरत फहिमी है उसके लिए मां मुझे सब पता है नहीं सीमा जूट तो मैंने अपने आप से कहा है तुम्हारे साथ मोहबत का नाटक करते करते पता नहीं कब मैं तुम्हें सच मुझ जाने लग यह और इस बात का हैसास मुझे उस दिन हुआ जब मैंने तुम्हारा दिल दोना इनके दिलों में आपके लिए क्या है क्या है नफरत करते हैं आप से नफरत एफिबड़ी हेट्स यू पीट-पीचे हसते हैं वो आप पर बेवकूफ समझते हैं आपको जानते हैं ये आप फिर भी उन्हें दीवानों की तरह महबत करता हूँ जानती हो क्यों क्योंकि नफरत को सिर्फ महबत से जीता जा सकता है सिर्फ महबत से इतना प्यार देना चाहता हूँ इतना प्यार देना चाहता हूँ सबको कि एक दिन सब लोग मजबूर हो जाए मुझे प्यार करने पर कल मैं पूरा दिन सोने पाया पूरा दिन? ने मेरा मतलब रात पर सॉरी वैसे मैं भी रात पर सोने ही पाई अच्छा नहीं नहीं कहा कि वो मुझसे प्यार करती है ऐसा पहली बार हुआ है मेरे साथ और इस बात ने वाके मेरे दिल में तबला तबला बजा दिया तो मुझे भी लगा कि मुझे भी अपनी फिलिंस को शेयर करनी चाहिए अंजली मैं तुम्हें बहुत पसंद करता हूं आई लव है तो हाथ से हमारा प्यार शुरू है अरे जाए अरे कहा गई और हो इसे चाने वाले हो इतने दिरों बाद आये हो आज तु महभूबा के रह में तुम्हें पिछा कर बैठना चाहिए था और तुम अपनी आंके इस किताब पर जमाए बैठे हो इसलिए कि कितावे मूंगी तुम्हें मगर कोई चहरा भी तुम्ने परागे पढ़ा है मेरी जान नजर से पढ़ा है पढ़ा मेरी चहरे पे क्या ग्या अझलो अजलि मुझे ऐसा मजाक बिलकुल पसाद नहीं समझे देखो मेरा तिल कैसे दाड़क रहा देखो किसी दिन ये मजाग सच निकला तो हास्ति मिटा दूंगा किसकी मेरी अरे नहीं तुम पर तो आज भी नहीं आने दूंगा खुद मर जाओंगा महबत के दावे करते हो और फिर मरने की बाते करते हो बात मिद्दम नहीं है कौन साला मरता है कौन साला मरता है और अगर मर भी गया मेम साहब तो हमेशा के लिए धड़कूंगा तुम्हारी धड़कन बनकर वैसे मुझे अमीरों से मिलने का कोई खास शौक नहीं है तो फिर मुझे प्यार क्यों किया हाँ ये एक अमबक दिले के गलती कर बैठता है और भुगतना हमको पढ़ता है तो भुग तो कभी मुझे को हसाए कभी मुझे को रुलाए मुझे कितना सताती है कभी मुझे को हसाए कभी मुझे को रुलाए मुझे कितना सताती है वो लड़की बहुत यार खाती है वो लड़की बहत यह थाती है वो लड़की बहत यह थाती है